वेलकम टू मबबीएस टाइरीज सुभे की शुरुवात हुई एक्तम अच्छे से इस व्यू से जो कि मेरे इंडोर प्लांट्स का था उसके बाद मैंने अपनी बेची बेच सब बनाया अच्छे से ठीक है आज वेडनेस टे था यार तो आज ना हाफ दे होता है और मैं आज कॉलेज नहीं जाने वाली हूँ क्योंकि मुझे अब बहुत जादा सेल्फ स्टडी के जरूरत है अटेंडेंस मेरी ठीक है और मैं बना लूँगे तो अब यहना मैं वेडनेस टे इसको नहीं जानगी ऐसा मैंने सोचा है अंटेंडेंस बहुत इमरजेंसी ना हो तो फटा फट सुबह उठी अपना बैट बनाया जहाडू निकाली फिर नहाद होके आ गई मैं और अब सिर्फ मुझे पढ़ाई करनी थी तो फटा फट से मैंने ये थोड़ा स्केन केर करा और ब्रेकफास्ट करनी भी नहीं जा रही हूँ आज की दिन इरली होती है उतनी नहीं पसंद है मुझे है न तो बस प्लांट्स को मैंने भार रखा था कि थोड़ी धूप लगे इनको एक हफते में एक बार धूप दिखानी थी इनको ऐसा बूला था जिनसे मैं प्लांट्स लेके आई थी फिर मैं पढ़ने बैठी तो मैं सर्जरी पढ़ रही हूँ करेंटली और पढ़ने तो मैं बैठ गई थी और मैंने सोचा कि एक टॉपिक कर लेती हूँ फिर ही कुछ खाऊंगी क्योंकि सुबह सुबह मुझे ब्रेकफास चाहिए ही होता है लेकिन आज मैंने ब्रेकफास न चेंज किये ताकि थोड़ा ठीक सा वीडियो मिल जाए तो बीच बीच में ये काम भी मैंने किया था तो पढ़ाई करते करते ना भूख तो बहुत लग रही थी इसलिए मैं उठी और खाने के लिए कुछ लेके आई और खाते खाते तो थोड़ी तर फोन चलाना ही होता है म तो मैं लेकि आई थी गांठी है तो गांठी मुझे काफी अच्छे लगते है गुजराती चीज है ये एक तरीके से गुजराती स्नेक है ना तो गुजरात में बहुत सारी ऐसे थेपला फापडा गांठी ये सब होता है मैं गुजरात में रही हूं काफी साल इसलिए मुझ entertain किया एझ सौनफीक भेडि टों मैं ना breast पड़्री थी तो breast और उससे पहले मैंने छॉक पड़ा सौरी के आज कि मैं topics पढ़ाती हूं तो मैंने में पहले सब से पहले तो शॉक वाला टॉपिक पड़ा फिर में ब्रेस्ट वाला टॉपिक पढ़ना था एंड जो ब्रेस्ट वाला टॉपिक यह काफी बड़ा है तो मुझे अच्छा कासा टाइम इस में लगने वाला था तो इसलिए मुझे थोड़ी डिफिकल्टी हो रही थी क्योंकि आप किसी भी टॉपिक को फर्स टाइम पढ़ते हो तो आप पूरा 100% रिटेन नहीं कर पाते हो तो वो एक प्रोबम में फेज कर रही थी इसलिए बीच मेंने फिर एक टॉपिक के कुशन्स और किये थे ना फोन लेकर भाःती तके엔 तो मैंने फिर एक टॉपिक के क्वेश्चन्स आप ऐते हो क्योंकि एक चन्स लेडा ह सी डूड़ कर ले थी थी ऑर वह Mis Maa record नहीं किया so I was trying I was struggling actually to memorize all these you know classification staging investigations बहुत कुछ था but जैसे तैसे अपने color pencils और इन अब को use करके बीच बीच में थोड़ी snacking करके at this moment also मैं पढ़ी रही थी और कुछ चीज़े topics जो मुझे समझ नहीं आ रही थी उनकी मैं videos देख रही थी बाट बीच में थोड़ी dark chocolate खा ली क्योंकि breakfast की तो मुझे बहुत बुरी आदत है ब्रेकफास नहीं करती ना तो मुझे भूख लगती ही रहती है तो यह dark chocolate जो होती ना मुझे पूरी एक भार में नहीं खाय जाती है चार-पांच दिन तक मैं खाती हूं तो बीच में मैंने फिर चोटा से एक ब्रेक लिया तो मैंने थोड़े अपने plants को देखा यार मुझे थोड़ा बताना आप है ना indoor plants के कैसे करने है क्योंकि this is for the very first time जब मैंने plants के हैं तो मेरा मिरको इनको सच में मरने नहीं देना है तो मुझे comment section में कुछ advice करना आप ओके उसके बाद यह 11.41 हो गए तो मैंने थोड़ी देर और पढ़ाई की एक topic और कवर किया फिर मुझे जाना था lunch करने so एक topic और cover करके मैं ready हुई and ready होके मैं जा रही हूँ अभी खाने तो अब देखो बारिश हो रखी है अब गीला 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 हो रखा है you know आप अगर अपनी रूम में बैठे हो अपनी वालकोनी में बैठे हो तो बारिश बहुत बच्ची है लेकिन अगर आप नीचे रोड़ पी पिच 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 करके जा रहे हो ना तो मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है तो फिर जैसे तैसे mess पहुँच के and मैंने यह थोड़ा मेरा लंच किया भूख तो लगी थी रोटी चावल दाल थोड़ी घ्या की सबजी सैलर रायता एक केला यह खा के थोड़ा पेत भर गया मेरा वापस रूम में आई देखो लेती नीम है लेतनी का मन था मेरा लेकिन फिर मुझे लंबी ही नीद आ जाती इसलिए मैंने सोचा कि एक दो टॉपिक और पढ़ लेते हैं विडियोस देख लेते हैं और थोड़ा सा मतलब इस टाइम को यूटिलाइस कर लेता है वरना बहुत लंबे टाइम के लिए चली जाओंगी मैं अगर सोगी इस टाइम क्योंकि खाना खा क्या आते हैं तो नीन तो आई इसलिए मैंने थोड़ा इंट्रेस्टिंग सा वीडियो देखा था कि मुझे जादा नेन ना आए फिर ना मेरा अमेजोन से एक पार्सल आया हुआ था सो मुझे ये यूज करना था जो कि आर्टिफिशल वाइन प्लांट है सो इसको मैंने यूज इसकी मैंने रील भी है ठीक है सो मुझे तो अभी प्यारा लग रहा है वैसे और ये आर्टिफिशल है तो इंकम मरने का भी डरने ही है कम से कम और आप लोगों को जैसी भी लग रही हूँ एकदम ओनेस से रिव्यूज मुझे बता देना कॉमें सेक्शन में है सो अभी ये फाइनल है फाइनल ल कर दिया बीच में अट-लीस्ट कुछ हे रेक्रेट करना था ये सब कर लिया बाकी वेर्नेस्टे कुई में चोटी करूंगी और मंडे तूस्डे जाओंगी थर्स्डे फ्राइड भी जाओंगी सेटर्डे और संदे अब से हमारा ओफने वाले है क्यूंकि हमारे ही टाइम से कर्कुलम पुरा चेंग होगा है कर्कुलम पुर्स दियुक्त करना नहीं तो अब ही नगे बात करनी चाहिए क्यूंकि मैं पढ़ा ही गविए तो मने शोचा कि कुछ इसे breast cancer के cases बढ़ रहा है so इसके में कुछ risk factors होते है risk factors क्या होते है अगर यह चीज आप में है तो chances है आपको breast cancer हो सकता है as compared to ऐसे individuals जिनके अंदर यह वाले risk factors नहीं है so अगर आप में इन में से कोई भी risk factor है then you have to be a little bit cautious okay आपको उस चीज का धहना पड़ेगा और future में जिते भी screening test होते है वो करवाने पड़ेगे मतलब थोड़ा पनी health की तब थोड़ा और धहना पड़ेगा so कुछ risk factors है जो हमारे हाथ में है जिनका हम कुछ नहीं कर सकते but कुछ risk factors हैं जो हम बिल्कुल कर सकते है so ऐसे risk factors जो हमारे हाथ में उन में से आता है कि early menarki अगर आपको periods बहुत जल्दी आपकी menstrual cycle जो हो बहुत जल्दी start होई थी ठीक है यह late menopause यह फिर आपकी जो मतलब ऐसे लेदी इंडिया में 47-50 तक menopause आ जाता है 50 years तक तक अगर आपका late menopause चल रहा है तो वह भी risk factor है एक बहुत important risk factor है वह है family history अगर आपकी family में किसी को breast cancer था especially आपके first degree related for example आपकी mother को बहुत risk है आपके लिए तो आपको पहले से ही precautions लेने पड़ेंगे I know यह थोड़ा harsh है but यह fact है इसलिए मैं आपको बता रही है क्योंकि नहीं बता होता है if we are like not in this field हम नहीं पढ़ते हैं हम नहीं जानते हैं चीज़ों को हम उस चीज को तरना मतलब मैं सिर्फ awareness पहलाने के लिए आपको यह चापचीजर बता रही हैं अब इसके बादे हैं जो हम कंट्रोल कर सकता है and I know यह जोड़ा ज्यानवाली बात हो जाएगी but guys breast cancer even for yeah यह video वैसे भी girls के एए so girls alcohol okay smoking obesity यह सब risk factors हैं breast cancer के लिए अब अगर आप सेट्वेल्थ में हो अगर आप नीट की यूजी की तियारी करे हो आप लोगों को अभी यह सब चीजे उतना समझ नहीं आ रही हैं कि हम तो नहीं करते हैं alcohol हम तो क्यों करेंगे smoking हम तो नहीं है मोटे but guys एक चीज मैं आपको बताती हूं कि जब आप college में आते हो ना तो यहां पर alcohol smoking का culture बहुत जाते है I have seen people जो यहां college में आए थे and उन्होंने कभी जंदगे में drink or smoke नहीं कर रहा था even उनको पसंद भी नहीं था but peer oppression में आके क्योंकि उनके group के members कर रहे हैं वो left out feel कर रहे हैं क्योंकि you know बहुत influence उनके उपर है इसलिए उन्होंने यहां पे आके लेकिन यह as a medico as a medical student अभी जल्दी डॉक्तर बनने वाली हो उस हिसाब से मैं बूली हूँ और guys अगर आप लोग मतलब जितना हो सके इसलिए से दूर रहेंगे तो it's better बहुत सारे ऐसे लोग आपको influence करने आएंगे यह जितना हो ना यह आपको अगर रिधा लुक्तर पीशना जो एक जितना वह भी बरबाद नो आपको डूडा आपना रगी अगर आपको अगर लगा की बताना चैजिए तो मैं उस्टर पर लेटर तो आपको कैसे समझाएगे कि क्या होता है यह क्या नहीं इसलिए बहुत ही असान चीज असान भाज़ा में बता हूंगे मैं आपको बहुत कॉम्लिकेटर चीज़ है मैं नहीं बता हूंगी and that's it for this video I guess बाकी आज का ब्लोग कंटीनिव करते है sooo अभी तो मुझे बहुत पढ़ना है यार I know पर पता है concentration बीच बीच में हट जाती है anyways आप यह बताओ पीछे का background कैसा लग रहा है let me know ओबर तो नहीं हो गया है न सच सच बताना होगे so bye फिर मैंने थोड़ी देर और बढ़ाई की and मैं डिस्ट्रेक्ट हुई बहुत जोर जोर यह जो हमाई चल रही थी इन से और फिर जल्दी ही बहुत जोर जोर से बारिश भी आने लगी मौसम तो बहुत ही प्यारा हो गया था लेकिन गर्मी तो खतम हुई नहीं लिए बिल्कुल भी तो मैंने बातकोनी में पढ़के थोड़ा सा रिवाइस किया उसके बाद बारिश रुप गई थी तो मुझे नेचे जाके मिर्टी ले आने चीज लगी कि मुझे कुछ बीज में लेकि आई थी वह उगाने थे तो मैं नीचे जाके मिर्टी वित्ती लेकि यह और मेरे प्लांट्स को भी मैंने थोड़ा बाहर रखा ताकि इनको बाहर का मौसम बाहर का पानी बारिश सब दिखिए I don't know यह सही है या नहीं बट फिर मैंने यह अपने पोर्ट्स में ना मिट्टी भरके और बीज डाले अब देखते हैं यह कितने गरो करते हैं अब मैं यह बस ग्रो कर जाएं ठीक से बाकी प्लांट्स तो मैंने बारिश मिसली रखे थे वैसे तो बारिश अभी खतम होगी ताकि थोड़े धुल जाएं एनिवेज यह सब करते करते ना अल्मोस्ट आर सार्याट होई गहते तो अब मुझे जाना था दिनर करने फटा बट से मैं रोटी पनीर के सबजी से मैं सेलर यह सब खाया अब जाके बस मुझे यह व्लॉग शू एडिट करना है अप्लोड करना है और थोड़ी दिर और पढ़के सोने आए तो दाट सेट लेट मी नो कैसा लगा